हेलो फ्रेंड्स, पुलाव किसे पसंद नहीं आते। आज हम कॉर्न पुलाव बनाने जा रहे हैं और साथ ही में बनाएंगे वेजिटेबल रायता। पुलाव के साथ रायता बहुत टेस्टी लगता है। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई में हम मस्टर्ड ऑयल को ले लेंगे। जब ऑयल गर्म हो जाए तो उसमें हम तेज़ पत्ता, दालचीनी, दो लौंग, चार पांच काली मिर्च, एक हरी इलायची डालेंगे और साथ ही में राई, एक ग्रीन चिली और करी पत्ता भी इसमें ऐड कर देंगे। और इसके बाद एक कटा हुआ गाजर हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे लगभग 30 सेकंड के लिए कुक कर लेंगे। हमें वेजिटेबल्स को ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, हमें इन्हें क्रंची ही रखना है। लगभग 30 सेकंड हो गए हैं। अब हम इसमें शिमला मिर्च ऐड कर देंगे। वेजिटेबल्स को आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। इसे भी हम हल्का सा ही कुक करेंगे। मैं यहाँ पर प्याज नहीं डाल रही हूँ। अगर आप प्याज डालना चाहें तो गाजर डालने के बाद पहले प्याज ऐड करें और उसके बाद शिमला मिर्च ऐड करें। शिमला मिर्च को हमने हल्का सा कुक कर लिया है। अब हम इसमें एक कटा हुआ टमाटर ऐड कर देंगे और उसे भी हल्का सा ही कुक करेंगे। टमाटर हमारे हल्के से कुक हो गए हैं। अब हम इसमें कॉर्न ऐड कर देंगे। कॉर्न को हमने पहले ही बॉईल कर लिया था। कॉर्न को वेजिटेबल्स के साथ हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसके बाद इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। हम इसमें टेस्ट के according salt, three by fourth spoon red chilli powder और one by fourth spoon turmeric powder add करेंगे और एक बार मसालों को वेजिटेबल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब वेजिटेबल्स और मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं तो हम इसमें उबले हुए चावल ऐड कर देंगे। चावल को हमने पहले ही उबाल कर रख लिया था या फिर बचे हुए चावल से भी आप पुलाव बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब हम चावलों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट के लिए इन्हें कुक कर लेंगे। दो तीन मिनट कुक होने के बाद हम इसमें धनिया पत्ती ऐड कर देंगे और साथ ही में नींबू का रस भी इसमें ऐड कर देंगे। हमारे पुलाव बनकर तैयार है। अब हम इसके लिए रायता बनाकर तैयार करेंगे। रायता बनाने के लिए हमने दही को फेंट कर ले लिया है। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ खीरा और एक बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे और साथ ही में हरी मिर्च और हरा धनिया भी इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पर हम इसमें काली मिर्च का पाउडर, भुने जीरे का पाउडर ऐड करेंगे और साथ ही में नमक ऐड करेंगे। यहाँ मैंने सेंधा नमक यूज किया है, आप अपने अकॉर्डिंग सिंपल नमक या काला नमक ऐड कर सकते हैं। एक बार सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैं इसमें सूखा पुदीना ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन पुदीने का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। हमारा रायता भी बनकर तैयार है। एक बार आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। बाय फ्रेंड्स, हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.